पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो उस जैसा। जी हाँ, आपने सही गेस किया है। आज हम बात करने वाले हैं पानी के बारे में, यानी वाटर के बारे में, कि किस तरीके से वो एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव कर सकता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, एक Lewis base के साथ और एक Lewis acid की तरह। ये सारे अलग अलग रोल्स प्ले कर सकता है आपका वाटर। ओके, और इसको हम समझेंगे with the perspective of its frontier molecular orbitals. और इसकी अगर मैं बात करूं, this is from acid base concept, और इस पर पी वाई क्यू भी आ रखे हैं आपके नेट में, और उस एक क्वेश्चन को भी हम सॉल्व कर लेंगे। ओके, हालांकि इस पर दो तीन क्वेश्चन आ रखे हैं, बट हम मेनली लेंगे एक क्वेश्चन जिसमें आपके सारे कॉन्सेप्ट कवर हो जाते हैं। चलिए तो कवर करते हैं इस टॉपिक को। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं वाटर की, ओके, वाटर की अगर मैं बात करता हूं तो this can act as, water can act as, ठीक है, वाटर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह एक्ट कर सकता है, एंड यहाँ पर Lewis acid की तरह एक्ट कर सकता है, Lewis base की तरह एक्ट कर सकता है, और fourth point is that it can act as and reducing agent. तो आपके water different different role play कर सकता है depending upon the molecule which with it is reacting. Okay, तो इनको हम समझेंगे, ठीक है। तो एक एक एग्जाम्पल के तौर से इसके समझेंगे कि वाटर किस तरीके से oxidising agent, reducing agent, Lewis base, Lewis acid इस तरीके से एक्ट करता है। तो सबसे पहले चलिए बात करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की। तो अगर मैं ये रिएक्शन लेता हूँ, ठीक है, water acting as oxidising agent, कैसे कर रहा है सर वाटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह एक्ट? तो यहाँ पर जब भी मैं कैल्शियम का एग्जाम्पल लेता हूँ, अब कैल्शियम अगर आप देखोगे it is in zero oxidation state, ये न्यूट्रल है आपका कैल्शियम। अब जब भी मैं इसको वाटर के साथ रिएक्ट कराऊंगा, यहाँ पर क्या होगा, ये सी ए टू प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, साथ ही साथ आपको मिलेंगे टू ओ एच माइनस और एच टू गैस, ठीक है। ये तो ऊपर तौर पे ये रिएक्शन हो गए, बट अगर मैं इसको frontier molecular orbitals of H two O as well as calcium के एफ एम ओ ऑर्बिटल्स को इन्वॉल्व करके ये बातें देखूं तो क्या हो रहा है एक्चुअल में, तो चलिए समझ लेते हैं। अब यहाँ पर क्या है, एच टू ओ है मेरे पास, ऑक्सीजन है इसमें, that is more electronegative compare to that of calcium. तो अगर मैं एच टू ओ के होमो लूमो की बात करूं, they are called frontier molecular orbitals. तो आपके एच टू ओ को लूमो में क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ओके, और लूमो क्या है, खाली है। और अगर मैं बात करूं कैल्शियम की, फोर एस में आ जाएगा आपका ये electron, okay, this is your HOMO, and आपकी ये है लूमो। अब दोनों के बीच में अगर आप देखेंगे इतनी एनर्जी गैप है, ओके, दोनों के बीच में क्या है, इतनी एनर्जी गैप है कि यहाँ पर दोनों अगर रिएक्ट करते हैं तो अडक्ट फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है। यस, आपने सुन रखा होगा कि Lewis acid Lewis base जब रिएक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ तो अडक्ट फॉर्म होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे वही सिचुएशन को अगर आप अप्लाई करना चाहोगे तो इन दोनों के बीच में क्या है, बहुत ज़्यादा एनर्जी गैप है, ओके। तो इसीलिए यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अडक्ट फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है, बस यहाँ पर क्या होती है, इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर देखने को मिलती है आपको, ओके।
इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर हुई, कैल्शियम जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में था, रिएक्शन के बाद में प्लस टू में कन्वर्ट हो गया। ओके, और यहाँ पर क्या कर रहा है आपका <clears throat> ऑक्सीजन एच टू ओ जो है आपका एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है, क्योंकि उसने क्या किया, कैल्शियम को जीरो से प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट किया। यस, तो यहाँ पर क्या हुआ, water is acting as reductant और जो आपका सी ए है that is acting as oxidant. Sorry उल्टा बोल दिया मैंने। Okay, water is acting as oxidising agent, क्योंकि इसने क्या किया, सी ए टू प्लस जीरो को सी ए टू प्लस में कन्वर्ट कर दिया। ओके, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वाटर को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बुला रहे हैं। ओके, ठीक है, ये थी पहली रिएक्शन। अब चलिए नेक्स्ट रिएक्शन में जाते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे water acting as Lewis acid, और हम क्या कह सकते हैं, एनायन को सॉल्वेट भी कर सकता है। कौन सी है sir reaction, N molecules of H two O ले लो, इसको अगर आप सी एल नेगेटिव के साथ रिएक्ट करोगे तो यहाँ पर क्या होगा सर, यहाँ पर solvation of anion will takes place. Okay, solvation of anion will takes place, कुछ इस तरीके से रिएक्शन होगी और यहाँ पर सॉल्वेशन हो चुकी है। अब इसको फ्रंटियर ऑर्बिटल की मदद से आपके एच टू ओ की as well as C L minus के फ्रंटियर ऑर्बिटल्स को लेंगे और इससे हम समझेंगे कि क्या एक्चुअल में हो रहा है। अगर मैं वाटर की बात करूं, वाटर में ऑक्सीजन है, that is less electronegative compare to that of chlorine. Yes, तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों की ऑलमोस्ट क्या है, सिमिलर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होने की वजह से इनके HOMO as well as LUMO क्या करेंगे, एक दूसरे के बहुत पास आ जाएंगे और ये कुछ इस तरीके से मिलेगा आपको। ये है आपके एच टू ओ के होमो और ये है आपका लूमो। ओके, इसमें आ जाएंगे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब अगर मैं बात करता हूँ क्लोरीन की, क्लोरीन की अगर देखेंगे यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री एस आ जाएगा यहाँ पर और थ्री पी यहाँ जाएंगे आपके यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर क्या हो रहा है सर, अब यहाँ पर क्या है, इसके पास इलेक्ट्रॉन्स है। ओके, अब यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है और एच टू ओ के पास क्या है, लूमो है। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये जिसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो यहाँ पर क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को एक्सेप्ट करेगा। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे दोनों के बीच में इतनी डिफरेंस नहीं है, एनर्जी डिफरेंस क्या है, थोड़ी सी कम है। पहले वाले में अगर आप देखा तो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी डिफरेंस थी, बट इस वाले में अगर आप देखोगे एनर्जी डिफरेंस थोड़ी सी कम है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है सर, तो यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी बनती है, दैट इज अडक्ट फॉर्मेशन। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, ये लोन पेयर एक्सेप्ट कर रहा है, साथ ही साथ ये Lewis base की तरह एक्ट कर रहा है। बट इस रिएक्शन में अगर आप देखोगे ये क्या कर रहा है, बस लोन पेयर को एक्सेप्ट कर रहा है और कुछ रिएक्शन ज्यादा देखने को नहीं मिलेगी। बट इस केस में ये क्या कर रहा है सर, आपको जो H2 है that is acting as Lewis acid because it is accepting lone pair of reaction and formation of adduct is taking place. इसको हम क्या कहेंगे, अडक्ट कहेंगे, because Lewis acid Lewis base जब रिएक्ट करेंगे adduct formation will takes place. ठीक है, तो इस केस में क्या कर रहा है आपका वाटर Lewis acid की तरह एक्ट कर रहा है। ओके, ठीक है, चलिए अब बात करते हैं water acting as Lewis base की तरह, या फिर आप कह सकते हो इसको सॉल्वेशन ऑफ कैटायन। तो कैटायन में मैं क्या यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर तो वाटर मॉलिक्यूल लेना ही है, तो मैंने वाटर मॉलिक्यूल लिया। अब मैं इसकी रिएक्शन कराऊंगा एम जी टू प्लस के साथ। तो ये क्या करेगा सर, इसको सॉल्वेट कर देगा यहाँ पर। ओके, यहाँ पर formation of M G O H twice six times two positive takes place. अब एक्चुअल में क्या हो रहा है सर, एक्चुअल में यहाँ पर जो वाटर है that is acting as Lewis base. कैसे ये समझते हैं, with the help of frontier molecular orbitals. Okay, यहाँ पर आ गया आपका एच टू ओ, ठीक है, ये है आपका एच टू, और ये आ गया इसका होमो, और ये आ गया इसका लूमो। यहाँ पर है इलेक्ट्रॉन की पेयर। अब यहाँ पर क्या होगा, Mg पे टू प्लस का चार्ज है तो इसकी और ज़्यादा जेड इफेक्टिव इंक्रीज हो जाएगी और इसके ये क्या हो जाएंगे आपके, इसके फ्रंटियर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स और नीचे चले जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर आ गए इसके फ्रंटियर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, ये है आपका होमो और ये है आपकी लूमो। ओके, ठीक है। अब ये क्या करेगा सर, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। ओके, इनमें एनर्जी डिफरेंस कम है तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, साथ ही साथ अडक्ट फॉर्मेशन करके दिखाएगा। Okay, this is acting as Lewis base, electron donate कर रहा है और ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है। So therefore this is called as Lewis acid. तो दोनों की रिएक्शन के साथ यहाँ पर क्या बना, अडक्ट फॉर्मेशन टेक्स प्लेस। तो इस केस में यहाँ पर हम देख सकते हैं Mg के केस में Lewis base की तरह एक्ट कर रहा है आपका ये वाला मॉलिक्यूल। अब चलिए एक और मॉलिक्यूल देख लेते हैं, water acting as reducing agent. तो इस केस में हम फ्लोरीन के साथ इसकी रिएक्शन करवाएंगे। एच टू ओ है आपके पास, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एफ टू को लेता हूं तो यहाँ पर क्या होगा, रिएक्शन होकर फॉर्म होगा आपका एच एफ, साथ ही साथ H प्लस आयंस बाहर निकल जाएंगे। ओके, तो कुछ इस तरीके से आपको रिएक्शन देखने को मिलती है। ओके, ठीक है, अब इसको समझ लेते हैं। ओके, और इसके साथ यहाँ पर O2 भी निकलता है। ठीक है, अब इसको समझते हैं with the help of frontier molecular orbital कि किस तरीके से वाटर यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है। अब फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर आप कंपेयर करते हो वाटर के साथ, it is less, very much less. Okay, sorry, मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज हाई, बट इनके फ्रंटियर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एनर्जी क्या होती है, घट जाती है। तो यहाँ पर आ जाएंगे एच टू ओ के LUMO as well as HOMO, ये आ गया होमो और ये आ गया लूमो। तो यहाँ पर आ गए लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर क्या आ जाएंगे, एक सेकंड, इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ ताकि अच्छे से समझ पाओ। ओके, ये आ जाएगा सिग्मा स्टार जी और ये आ जाएंगे पाई स्टार जी। ओके, ठीक है। अब इनमें एनर्जी डिफरेंस इतनी बढ़ गई है कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर दोनों के बीच में अडक्ट फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है, but electron transfer is possible. ठीक है, दो कंडीशन होती है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो सकता है as well as adduct formation हो सकता है जब एनर्जी डिफरेंस कम हो। बट एनर्जी डिफरेंस जब ज़्यादा हो इस केस में या फिर पहले वाली के केस में, तो ये क्या करेगा, सिर्फ इलेक्ट्रॉन ले सकता है या फिर दे सकता है, यानी reducing agent as well as oxidising agent की तरह एक्ट कर सकता है। तो यहाँ पर ये सिर्फ इलेक्ट्रॉन को दे रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर H2O is acting as a reductant, और मैं कह सकता हूँ इसको रेड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है, क्योंकि अडक्ट फॉर्मेशन तो हो नहीं रहा, तो इसको मैं Lewis base की तरह क्लासीफाई नहीं कर सकता। तो इस केस में यहाँ पर क्या हुआ, इट इज़ एन एक्सेप्टर, ठीक है, ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, तो इसका रोल क्या हुआ, it is acting as reducing agent, it is acting as reducing agent. अब चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन देख लेते हैं, इस पर किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो ये था आपका जून 2015 का क्वेश्चन। यहाँ पर क्या दिया है, वाटर का plays different roles in the following reactions. चार रिएक्शन जो अभी हमने देखे हैं उस वो रिएक्शन को दे रखा है और आपको सही आंसर बताना है, ठीक है। यस, तो अब मैं आंसर आपको नहीं बताने वाला हूँ, आपको खुद ट्राई करना है और कमेंट बॉक्स में आपको सही आंसर बताना होगा, ओके। और अगले सेशन में, अगले जो मैं कॉन्सेप्ट लेकर आऊँगा आपके लिए, उसमें मैं इस वीडियो का, इस क्वेश्चन का सही आंसर बताऊंगा, ओके। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए वीडियो को, एज वेल एज जितना हो सके अपने दोस्तों के बीच में शेयर करना, ओके। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। Until then take care everyone and happy learning to all of you guys.